हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? सबसे पहले बोलना चाहती हूँ जय श्री राम। बहुत सारा लोग अयोध्या में अब लोग गए, मैं अभी तक दर्शन करने जा नहीं पाया, तो इसीलिए इच्छा है अयोध्या में जाके दर्शन करने के लिए। तो मैं आज बैठे हुए थे तो फिर मैंने सोचा हूँ मेरा बचपन का, मेरा माँ से सीखा हुआ कुछ चीज़ जो बच्चे को बड़े को नज़र लगने के बाद क्या करते थे। तो मैं मेरा फ्रेंड हो, मेरा जान पहचान लोग हो, सबको मैं जब भी बच्चे को व बड़े को भी नज़र लगते हैं तो हम लोग जो करते हैं तो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, जो मैं भी करती हूँ। अभी मेरा बच्चे बड़े हो गया तब भी मैं बच्चे, अभी भी बच्चे तो बच्चे ही हैं, तो अभी भी मैं मेरा आ, बच्चे को भी करती हूँ, जो मेरा फ्रेंड सर्कल है उससे भी मैं आ, शेयर करती हूँ, वो भी करे। आ, तो मैं मेरा बचपन का कुछ चीज़ जो माँ ने सिखा के गए थे, मैं सब नानी दादी से सीखते हैं, मैं मेरा माँ से सीखा हूँ। तो चलिए मैं शेयर करती हूँ कुछ चीज़, मैं आपको बताती हूँ कैसे नज़र ये करते हैं, उतरते हैं। ये बोलते हैं सब, आ, ये जो हम लोग बोलना चाहते हैं जो नज़र लगना, ये लगते हैं। जैसे कोई बच्चे अच्छा देखने में होता है तो बोलते हो बच्चे कितना अच्छा है, सुंदर है, ये सभी बोलते हैं। जो चीज़ सुंदर देखते हैं तो उसको सुंदर ही बोलते हैं। किंतु ये जो कोई किसी का बुरी नज़र होता है, बच्चे हो मेरा बच्चा ऐसे है, इनका बच्चा ऐसे है, तो मन से जो एक आहट निकलना वो भी एक नज़र लगना होता है। तो बच्चे को नज़र जब लगते हैं तो कैसे आपको आप समझेंगे? छोटे बच्चे हो तो बहुत ज़्यादा, हाँ वो बीमारी से भी रो सकते हैं, किंतु कभी-कभी होता है बच्चे को लेके इधर उधर जाना, भागना, घूमने जाना, बाहर निकलने के लिए इधर उधर जाना। बहुत छोटे बच्चे हो, थोड़ा सा एक दो साल के बच्चे हो, कोई भी बच्चे हो, जब नज़र लगता है आप क्या करेंगे? या बच्चे बहुत रो रहा है, उसका कोई बीमारी नहीं है, तब आप क्या क्या करेंगे? मतलब रोते ही जा रहा है, पेट भी भरा हुआ है, तो फिर आप क्या करेंगे? एक मंगलवार और शनिवार ज़्यादातर एक काम करेंगे, मंगलवार और शनिवार एक पूरा साबुत पान लेंगे, जिसमें उसमें जो डंडी है उस वो भी रहेगा, साबुत पान, तीन सूखा लाल मिर्ची जिसमें डंडी भी रहेगा, थोड़ा सा काला वाला जो सरसों होता है, राई नहीं है, सरसों, काला वाला सरसों, और उसमें सरसों का पान की पत्ते के ऊपर लगा के थोड़ा सा सरसों और सूखा लाल मिर्ची डांडी के साथ लेके उसको बच्चे के पेट के ऊपर सात बार घुमाना है और उसका चारों सर से लेकर पैर तक सात बार घुमाना है और बोलना है, भूत की नज़र, पेट की नज़र, इंसान के नज़र, कुत्ते बिल्ली की नज़र है, सब जल के खाक हो जाए। ये लेके सात बार बोलना है, पूरा पैर से लेकर सर तक घुमाना है और पेट का जो नाभि है, नाभि की चारों तरफ़ सात बार घुमाना है। घुमा के आप गैस गैस हो व चूल्हा हो व जो आग में आप लोग खाना बनाते हैं आ, उसमें भी किसी में भी आप ये जला के जब जलेगा देखेंगे कोई इसमें जैसे सूखा लाल मिर्च का तड़का लगाते हैं तो कितना खांसी होता है तो इसमें कोई खांसी भी नहीं होगा। हाँ तब आपको पता लग जाएगा पूरा जलना चाहिए। जलने के बाद जिसका ये छाई बन जाता है हाँ, तो ये कोई पानी में नल के साथ नीचे आप डाल दीजिए पानी में बहा दीजिएगा। ये एक चीज़ है। आप बोलेंगे शनि मंगलवार के सिवा ये नहीं कर सकती हूँ। नहीं, शनि मंगलवार ही ये पान और पान से कर सकते हैं। और तब फिर और दिन क्या करें? और दिन एक छोटा सा रुई का जैसे तिल्ली बनाते हैं, दिया जलाते हैं, वो उतना सा लेंगे। सोम से लेकर रविवार तक आप कोई भी शनि मंगलवार पान से कीजिएगा, वो ज़्यादा अच्छा होता है। सोम से लेकर रविवार तक आप कभी भी किसी भी टाइम घूमने गए तब पान नहीं मिला, एक तिल्ली लेंगे, दिया जलाते हैं, उसमें सरसों का तेल में पूरा डुबा के उठाइए, जैसे दिया जलाते पूरा पूरा भिगाएँगे। फिर जैसे वो नाभि में सात बार ऐसे ही घुमाएँगे और सर से लेकर पैर तक पूरा सात बार इसको घुमा के ये सामने जैसे दिया जलाते ऐसे जलाएँगे। और ऐसे कोई दीवार में चिपक दीजिएगा जो दिया पूरा जल जाए। वो जो रुई है, जब देखेंगे रुई पूरा जल गया है, आप देखेंगे आपके बच्चे का भी नज़र उतर जाएगा। और एक चीज़ है जो बड़े से लेकर छोटे से छोटे को छोटे बच्चे को भी कर सकते हैं, जो फिटकरी फिटकरी जो है, फिटकरी पूरा नया फिटकरी चाहिए। नया फिटकरी सात बार सर से लेकर पैर तक पूरा घुमाएँगे, तवा के ऊपर पूरा इसको जला दीजिएगा। देखेंगे एक धुआँ निकलेगा, धुआँ में एक आकृति भी हो जाएगा, उसको हल्का सा दिखाई भी देगा आपको, एक चेहरा जैसा व कोई भी एक आकृति दिखाई देगा। पूरा इसको जलाना है। फिर आप पानी में इसको नल के नीचे हो, बहते हुए पानी में ये कर दीजिए। तो ये आपके साथ मैंने शेयर किया हूँ। मेरा, मैं ये हमेशा ही करती हूँ, मेरे बच्चे हो और किसी के भी बच्चे हो, बच्चे तो बच्चे ही हैं। तो मेरा ये जो मैं करती हूँ आपसे शेयर कर रहा हूँ। मेरा ये वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा और सब बोलिए जय श्री राम। Thank you.